त्रेक्टरल डिस्फंक्शन या इंपूटेंस या लिंक में जो तनाव नहीं हो पा रहा है उसके भी दो मेजर रीजन हो सकते हैं एक साइकोलोजिकल हो सकता है एक और गैनिक और बल्कि कई बार तो ऐसा होता है हर अटाइक होने से दो या तीन साल पहले ही सेक्स की परिशानी आने लगती है पोर्नोग्राफी बहुत जादा कंज्यूम करते थे या डेली बेसिस पे घंटे के साब से वह पोर्नोग्राफी देखते थे तो यह जो सारे रीजन्स हैं इसका मतलब है कि साइकोलोजिकल कॉस है इसके लिए कोई भी महेंगी इंवेस्टिक मुआनी अगर हम डेफिनिशन पॉइंट अव्यीव से बात करेंगे अगर कोई सेक्स करने जाता है और 75-100% मामलों में थीन में से scor एक चीज़ों को होता है पहला यह कि ए्रेक्शन होती ही नहीं है आटेशन valley को मिलया हों दूसरा है कि मैंन्टेन नहीं उपाती इंको है कि वो उतनी देर तक करी नहीं पाते हैं कि वो एक दो स्टोक किया और इसके बाद जो है वो एरेक्शन चला गया उसके बाद तीसरा है इसमें कि रिजिडिटी उतनी तनाव उतना सकत नहीं हो पाता जितना कि पहले कभी हुआ करता था तो अगर इसमें से कोई भी स्टिती प्रेजन है और वो 6 मेने से जाधा है तो हम कह सकते हैं कि इनको एरेक्टाइल डिसफंक्शन है एरेक्टाइल डिसफंक्शन या इंपोटेंस या लिंक में जो तनाव नहीं हो पा रहा है उसके भी दो मेजर रीजन हो सकते हैं साइकोलोजिकल हो सकता है एक और गैनिक और गैनिक का मतलब है कोई ऐसा कारण है जो मेडिकल कारण है और उसमें मोस्ट कॉमन आया का वैस्कुलर इसमें डायबिटीज या ब्लड प्रेशर के जिनको परिशानी होती है और बलकि कई बार तो ऐसा होता है हर अटाइक होने से दो या तीन साल पहले ही सेक्स की परिशानी आने लगती है क्योंकि जो मसे होती है खून की धमनियों वाली सबसे सॉफ्ट जो हैं वो लिंक होती हैं कंपेर टू हाट बट जबकि जो हमारा वीडियो का टॉपिक है कि कौन सी ऐसी पांच चीज़े है जिससे हम बिना जाच के हम यह पता लगा सकते हैं कि यह साइकलोजिकल है यह फिजिकल है ही नहीं सबसे पहला है कि अगर किसी को स्पॉन्टीनिस एक्षिन होती है जब कोई प्लान भी नहीं कर रहा तब भी अपने आप उसका लिंग अगर एरेक्ट हो जाता है बिना किसी बात के तो दाट इस पर् पर्फेक्टली नॉर्मल उसके बाद जो चौथा है वो है कि अगर वो पॉर्नोग्राफी वगरा देखते हैं तो उनके लिक्मिलिंग में तना हुआ जाता है या वो कोई ऐसा लिट्रेचर देखते हैं किसी को देखके उनकी मन में तमन्ना आती है तो दैट इस जो पांचवें हैं यह एक परिटिकुलर फीमिल के साथ तो वह सेक्स कर पाते हैं बाकी लोगों के साथ तो सेक्स कर बाते हैं तो इसका मतलब यह जो है वो साइकलोजिकल मैं आपको एक्जामपल देखे बताता हूं जैसे कपल आये थे एक बार हस्बेंट ने पात हुई फ प्रसिटूट्स के साथ भी बट मैं अपनी वाइफ के साथ नहीं कर पा था जब डिटेल इस्टीली और दो तिन सेशन हुए तो यह पता लगा कि उनकी वाइफ जो थी उनसे ज्यादा क्वालिफाइड थी वह ग्राजूएट थी और यह फोर्थ के बाद ही रह गये थे लिना किसी दवाई के से ही उनकी तबिया ठीक होगी दो टुक सम टाइम कि आपस में आप जलब करें रिलेशन्शिप बनाएं और यह वाली बात हो उसके बाद एक और केस थे उनमें हस्बेंड वाइफ मेरे पास आये तो वह सेक्स ही नहीं कर पा रहे थे और इसकेस में उन जैसे आपको पेस्ट्री खाने की आदत पढ़ जा या गाजर का हलवा तो फिर आपको घर का खाना जो है उतना टेस्टी नहीं लगेगा और दूसरी बात यह है कि पोर्नोग्राफी में वो चीज़े दिखाई जाती है जो प्रैक्टिकली पॉसिबली नहीं होती जितने लं नहीं सेक्स कर पाए और एक साल के बाद मतलब एक साल शादी के एक साल के बाद उनकी वाइव जो है वो प्रेगनेंट भी हो गई तो साइकलोजिकली मैं रिपीट करूंगा समराइज करने के लिए पांच चीज़ें जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि कोई भी टेस्ट कराने क देखते हैं तो एक बाकी जगा तो एक प्रतिकुलर फीमल के साथ है नहीं हो पा रहा तो यह सारे रिजन से का मतलब है की साइकलोजिकल कौस है इसके लिए कोई भी महेंगी इंवेस्टिकेशन या टेस्ट कराने की जुरूरत नहीं है अगर आप अपने मतलब आप खुद स उसके नहीं girlfriend बन गई, तो उसकी जब पुरानी girlfriend मिली और उसने offer दिया, you can have sex with me today, but वो नहीं कर पाया, तो वो घबरा गया था, मैंने कि इसमें कोई घबराने वाली जुरूरत नहीं है, का था नहीं सर मेरी male ego तो लग गई, मैंने का वो that is a different issue, otherwise you are perfectly normal, because you are able to have sex prior to your girlfriend also, जो एक्स हो गई थी, और उसके साथ भी जो अभी current थी, but it is only कई वर के होता है, जब आप बहुत जादा committed होते हैं, relationship में, या आप सच में प्यार महबत करते हैं, अपने current relationship में, तब भी आपको एक बहार female के साथ sex करने में, इरेक्शन में problem, आ सकती है, ऐसे मैंने एक और case भी देखा था, जिसमें उनकी उमर लगबग 55 साल की थी, और वो काफी religious by nature थे, और उनकी जो अफेर चला, वो प्रोस वाली बंदी से चला, जो 35 years की थी, अपनी वाइफ के साथ तो वो नॉर्मली सेक्स कर पाते थे, लेकिन उस फीमेल के साथ नहीं कर पाते थे, तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद.